हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. Friends, पिछले वीडियो में हमने जो ये कार्डिगन बुनना स्टार्ट किया है, एल और XL size ladies cardigan है ये। आज इस कार्डिगन की पार्ट नंबर सेवन है। इससे पहले मैंने छः पार्ट अपलोड की है, जिसमें मैंने बॉर्डर बुनना, बॉर्डर के बाद डिज़ाइन को एडजस्ट करना, फंदे लेना, कटिंग वगैरह सब कुछ मैंने आपको डिटेल्स में बताई है और एक गोल गला बनाना बताई है। इस तरीके से देखिए, ये वाला गोला गला जो है वो बताई है। तो आज इस कार्डिगन की पार्ट नंबर सेवन है। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे इस कार्डिगन के लिए हमें स्लीव कैसे बनानी है। फुल स्लीव बनेगी तो डिज़ाइन के साथ इस स्लीव हम कैसे बनाएंगे बाजू, इसको मैं बताऊंगी। इसमें कितने फंदे लेने हैं, ऊपर डिज़ाइन को कैसे सेट करना है और साइडों से फंदे बढ़ाते हुए डिज़ाइन को कैसे एडजस्ट करना है, सब कुछ मैं आपको इसमें बताती जाऊंगी। देखिए इस तरीके से ये मैंने ऑल ओवर डिज़ाइन डाली है, कहीं पर भी इसमें गैप नहीं है, बिल्कुल दोनों स्लीव में भी और दोनों पल्लों में भी, फ्रंट और बैक ऑल ओवर डिज़ाइन मैंने इसमें डाली है। तो चलिए शुरू करते हैं इसका ये वीडियो, देखते हैं कैसे बनाएंगे इस स्लीव को हम। उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक कर दीजिएगा, ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए और आप उस वीडियो को सबसे पहले देख सके। और अगर आपको ये कार्डिगन पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा अपने फ्रेंड्स ग्रुप में से। तो चलिए शुरू करते हैं इसका वीडियो। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने ये स्लीव बनाने के लिए फंदे डाल लिए हैं। फंदे मैंने यहाँ पर पचास डाले हैं, फिफ्टी फंदे मैंने डाले हैं। डिज़ाइनर बॉर्डर बनाई है, मतलब डिज़ाइनर फंदे मैंने डाले हैं, क्योंकि पल्ले में भी मैंने डिज़ाइनर फंदे डाले हैं। और उसके बाद ये border design बनाई है। इसमें रुआ ज़्यादा है तो डिज़ाइन ज़्यादा उभर के नहीं आ रही है। यहाँ पर जो बटन पट्टी में आपको डिज़ाइन दिख रही है ना, ये वाला डिज़ाइन मैंने इस पर डाली है। एक सीधे एक उल्टे का है, बस थोड़ा सा ट्विस्ट करके हमने इसको बनाई है। पचास फंदे डालने के बाद ये यहाँ से यहाँ तक चौदह सिलाई की बॉर्डर बनाई है, जितना आपने बैक पार्ट में बनाई है ना बॉर्डर, दिखाती हूँ यहाँ पर। देखिए फ्रंट और बैक में जितना आपने बनाई है उतना ही आपको ये स्लीव में भी बना लेनी है। और उसके बाद ऊपर हम कैसे एडजस्ट करेंगे डिज़ाइन को, देखिए यहाँ पर, ये यहाँ पर तो बॉर्डर के बाद मैंने दो सिलाई प्लेन बनाई है पल्ले में भी, तो यहाँ पर वो मुझे दो सिलाई प्लेन बनानी है। और ये पूरा पल्ला मैं दस नंबर की सिलाई से बना रही हूँ, तो स्लीव भी मैं दस नंबर की सिलाई से ही बनाऊंगी। तो अब देखिए बॉर्डर बनाने के बाद ये जो लेंथ है इसको बनाने के बाद आपको डिज़ाइन के अकॉर्डिंग फंदे इंक्रीज़ करनी है। यहाँ पर मुझे डिज़ाइन देखनी है और फंदे को भी थोड़ा सा एडजस्ट करना है। ये जो डिज़ाइन है ये फोर फोर के मल्टीपल फंदों पे चलती है, इसमें कोई एक्स्ट्रा फंदा लेने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको चार चार के मल्टीपल इसमें फंदे डाल लेने हैं। तो मैं थोड़ा सा गिन लेती हूँ, उसके बाद मैं आगे आपको बताती हूँ कितना इसमें मुझे फंदे इंक्रीज़ करनी है। यहाँ पर मेरी जो है फिफ्टी फंदे हैं, तो फोर फोर के मल्टीपल करके दो फंदा एक्स्ट्रा आ रहा है। तो अब मैं इसमें कैसे फंदे इंक्रीज़ करूँगी, देखिए यहाँ पर इस वाले स्लीव में मैंने छः फंदे इंक्रीज़ किए हैं।
पचास फंदों से बॉर्डर बनाई है, बॉर्डर की लंबाई कंप्लीट की है। सीधी तरफ से सीधा सीधा जब मैंने बनाई है वहाँ पर मैंने छः फंदे इंक्रीज की है। यहाँ पर एक, फिर यहाँ पर एक, फिर यहाँ पर एक, फिर यहाँ, फिर यहाँ और लास्ट यहाँ। टोटल थोड़ी थोड़ी गैपिंग में छः फंदे हम बढ़ाएंगे। तो कैसे करेंगे इससे, देखिए ये सीधी तरफ से ही, देखिए बॉर्डर के बाद सीधी तरफ से हमें फंदे बढ़ाने हैं। तो इस तरीके से हम उनको पहला फंदा जो है इसको सीधा बना लेंगे। मैंने ऐसे इस पर भी सीधा बनाया। उसके बाद सेकंड वाले फंदे को हम देखिए पहले फ्रंट साइड के ऐसे देखिए लूप से इस तरीके से थोड़ा सा ढीला कर लेंगे क्योंकि ये उल्टा फंदा है। तो ऐसे पहले सीधा बनाएंगे, इसको गिराएंगे नहीं, बैक की तरफ से सलाई डाल के ऐसे इसको सीधा बना देंगे इसी फंदे में से। देखिए ऐसे करके ये एक फंदे में से हम दो फंदा बना लेंगे। यहाँ पर जैसे भी मतलब आपको इजी लगे वैसे आप फंदे बढ़ा सकते हैं। उसके बाद थोड़ी सी गैपिंग देंगे, लगभग दस से बारह फंदे हम बनाएंगे ऐसे ही सीधा सीधा। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर एक फंदा हमने बढ़ाया और उसके बाद ये इतना फंदा हमने यहाँ पर बना लिए है। अब यहाँ पर देखिए इस तरीके से इस फंदे को हम सीधा बनाएंगे, फिर बैक साइड से इसी फंदे में से और एक फंदा बना लेंगे। तो ये मैंने दो फंदे आपको इंक्रीज करके बता दी है। इस तरीके से थोड़ी थोड़ी गैपिंग देकर आपको यहाँ पर एक फंदा, फिर यहाँ, फिर यहाँ, इस तरीके से करते हुए आपको छः फंदे टोटल इसमें बढ़ा लेने हैं। फिफ्टी फंदे है, ऊपर छः फंदे बढ़ा देंगे। तो इस तरीके से मैं फंदे बढ़ा लेती हूँ और इस सिलाई को पूरा कंप्लीट कर लेती हूँ। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर लास्ट एक फंदा मैंने बढ़ा दिया और लास्ट का फंदा सीधा बना देंगे। टोटल यहाँ पर मेरे देखिए यहाँ पर एक फंदा बढ़ाया, फिर यहाँ पर, फिर एक, यहाँ पर तीन, चार, पाँच और एक छः, छः फंदे हमने इस पर बढ़ा दिए। अब हमारी डिज़ाइन बहुत अच्छे से एडजस्ट हो जाएगी। तो ये उल्टी तरफ से हमें एक सिलाई पूरा उल्टा उल्टा बनानी है। थोड़ा सा दिखा देती हूँ। देखिए पहला फंदा ऐसे उल्टा बना देंगे और ऊन अपनी तरफ ही रहेगी, और जो फंदे हमने बढ़ाए उनको भी उल्टा बनाएंगे और जो बाकी फंदे हैं उनको भी उल्टा बनाएंगे। मतलब इस पूरे सिलाई को हम इस तरीके से उल्टा उल्टा बनाते हुए लास्ट तक कंप्लीट कर लेंगे ऐसे। देखिए इस तरीके से। तो इसको मैं कर लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स उल्टी सिलाई ये कंप्लीट हो गई है। अब आ जाइए सीधी तरफ से, यहाँ से हमारी डिज़ाइन स्टार्ट होगी। तो मैं थोड़ा सा डिज़ाइन आपको एडजस्ट करके बताऊंगी, बाकी सेम आपको डिज़ाइन को रिपीट करते हुए जानी है। डिज़ाइन की वीडियो फर्स्ट पार्ट में आपको मिलेगी, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो देखिए ये पहला फंदा ऐसे सीधा बना लेंगे। डिज़ाइन में आपको एडजस्ट करके बता रही हूँ, या फोर फोर के मल्टीपल ही है ये, अच्छे से डिज़ाइन भी एडजस्ट हो जाएगी। तो पहला फंदा सीधा बनाने के बाद ऊन अपनी तरफ करेंगे और दो फंदे उल्टे बनाएंगे, ऊन पीछे, दो फंदे ये सीधे, ऊन अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, ऊन पीछे, दो फंदे सीधे, ऊन अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे। इस तरीके से करते हुए डिजाइन की फर्स्ट रो यहाँ से काउंट करेंगे और इसको पूरा लास्ट तक कंप्लीट करेंगे। यहाँ पर जैसे हमने पहला फंदा उतारा है और उसके बाद दो फंदे उल्टे बनाए और लास्ट में भी आपके यहाँ पर आएंगे दो फंदे उल्टे और लास्ट का फंदा इसे आपको सीधा बना लेनी है। तो इस तरीके से करते हुए मैं पहली सिलाई सीधी तरफ से लास्ट तक बना लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने लास्ट तक बना ली है और लास्ट का फंदा सीधा बना देंगे। अब पहली सिलाई तो कंप्लीट हो गई है सीधी तरफ से। अब आ जाइए उल्टी तरफ से दूसरी सिलाई। जो दो फंदे हमने सीधी तरफ से सीधे बनाए उल, वो उल्टी तरफ से उल्टे बनाएंगे और जो दो फंदे हमने सीधी तरफ से उल्टे बनाए उसे हम सीधा बनाएंगे उल्टी तरफ से, ठीक है। तो थोड़ा सा दिखा देती हूँ, बाकी ऐसे ही आपको रिपीट करनी है। इस डिज़ाइन को मैंने बिल्कुल डिटेल्स में आपको बताई फर्स्ट पार्ट में, तो आप पहले प्लीज़ उस वीडियो को ज़रूर देखें तो आपको ये डिज़ाइन अच्छे से समझ आ जाएगी। तो पहला फंदा मैंने उल्टा बना लिया, उसके बाद दो फंदे सीधे, क्योंकि यहाँ पर सीधी तरफ से इन दो फंदों को हमने उल्टा बनाया था। अब ऊन अपनी तरफ करके दो फंदे ये उल्टे, फिर उन पीछे दो फंदे सीधे। इस तरीके से करते हुए हम इस सिलाई को भी कंप्लीट करेंगे। उसके बाद थर्ड रो जैसे हमारी डिजाइन की बनती है वैसे ही बनाएंगे। फोर्थ रो, फिफ्थ रो और सिक्स रो। टोटल हम इस डिजाइन की जो ये एक डिब्बी बनती है यहाँ से यहाँ तक, देखिए यहाँ से यहाँ तक ये छः सिलाई की एक डिब्बी बनती है। इन छः सिलाई को पहले हम कंप्लीट करेंगे, उसके बाद यहाँ पर मैं फंदे बढ़ाऊंगी। तो इस तरीके से देखिए यहाँ पर मैं आपको बताती हूँ कैसे मैंने फंदे को इंक्रीज किया है साइड से। यहाँ पर एक बार हमने ये छः सिलाई के बाद यहाँ पर एक फंदा बढ़ाया, फिर यहाँ पर एक, फिर यहाँ पर एक, यहाँ पर एक, यहाँ पर एक, टोटल पांच बार हमने इसको इस तरीके से किया है। छः सिलाई के बाद एक एक फंदा दोनों साइड से हमने बढ़ाए हैं। और उसके बाद चार सिलाई के बाद जैसे हमने ये डिजाइन की चार सिलाई बनाई, सीधी उल्टी सीधी उल्टी, तो उसके बाद एक एक फंदा हमने यहाँ पर साइडों से बढ़ाते हुए गए और यहाँ पर हमने डिजाइन भी अच्छे से एडजस्ट कर दी है। देखिए यहाँ से यहाँ तक गया, फिर ये डिजाइन यहाँ से स्टार्ट हुआ है, फिर जो फंदे बढ़े उसके बाद यहाँ से डिजाइन स्टार्ट हुआ है, फिर फंदे बढ़े यहाँ से स्टार्ट हुआ है, फिर फंदे बढ़े और यहाँ से लास्ट स्टार्ट हुआ है। तो पांच बार हम ये छः सिलाई के बाद एक एक फंदा दोनों से अच्छे बढ़ाएंगे, फिर बाकी जितने भी यहाँ पर बनते हैं वो चार सिलाई के बाद एक एक फंदा बढ़ाएंगे। क्योंकि ये जो स्लीव की साइज है, थोड़ा सा मैं आपको दिखाती हूँ, यहाँ से यहाँ तक हमें इतना पोर्शन टाइट रखना होता है इस तरफ से। उसके बाद कोने की जो पास जाएगी वहाँ से हमें थोड़ा थोड़ा ढीला ढीला इसको उतारनी है। और ये स्ट्रेचेबल भी है, देखिए इस तरीके से फैल भी जाएगी, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और टोटल फंदे हमारे सिलाई में जो है होने चाहिए जितने अपने पल्ले में रखने हैं रखे हैं, मतलब अगर आपने 120 फंदे पल्ले में रखे हैं तो लगभग उससे 8 या 10 फंदे कम रख के इसमें फंदे आप बढ़ा लीजिए। तो यहाँ डिज़ाइन को थोड़ा सा बना लेती हूँ। छः सिलाई इस डिज़ाइन की मैं कंप्लीट करके फिर आगे आपको दिखाती हूँ फंदे हमें कैसे बढ़ाने हैं। तो 2-3 बार अगर आप बना लेंगे तो अपने आप जो है ये आ जाएगी। पहले आप डिज़ाइन थोड़ा सा देख लीजिएगा। तो इस तरीके से मैं ये दूसरी सिलाई मेरी उल्टी तरफ से जा रही है, फिर तीसरी, चौथी, पांचवी और छठी उल्टी तरफ से कंप्लीट करने के बाद सीधी तरफ से मैं आपको दिखाती हूँ कैसे फंदे को इंक्रीज करना है, ठीक है। तो मेरी यहाँ पर टोटल छः सिलाई बन जाएगी डिज़ाइन की।
फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने ये डिज़ाइन के साथ छः सिलाई बना ली है। अब यहाँ से एक फंदा बढ़ानी है और यहाँ से एक फंदा। अब दोनों साइड से हमें ये फंदे बढ़ाने हैं। तो देखिए कैसे करेंगे। तो पहले फंदे को यहाँ पर सीधा बनाएंगे, बिल्कुल हम एक किनारे में फंदे नहीं बढ़ाएंगे, इसके पास वाला जो उल्टा फंदा है इस पे बढ़ाएंगे। तो पहला फंदा हम सीधा बना देंगे, फिर ये जो उल्टा फंदा है इसको हम उल्टा ही बनाएंगे, ऊन अपनी तरफ करके ऐसे, इसको गिराएंगे नहीं, इस फंदे को, उल्टे फंदे को। देखिए पहले उल्टा फंदा हमने ऐसे बना दिया, इसको गिराया नहीं, फिर ऊन पीछे की तरफ ले जाएंगे, इसी फंदे में से बैक साइड से सिलाई डाल के सीधा बना लेंगे ऐसे। तो एक फंदे में से ही हमने दो फंदा बना दिया, जो कि उल्टा फंदा था उसमें से हमने दो फंदा बना दिया। फिर ऊन अपनी तरफ। अब डिजाइन की फिर से हमारी फर्स्ट रो स्टार्ट हो रही है, दो सीधा दो उल्टा ही बनानी है क्योंकि ये छह सिलाई की डिजाइन हमारी कंप्लीट हो गई है। ये वाला फंदा उल्टा है तो इसे उल्टा बना देती हूँ, ऊन पीछे दो फंदे सीधे, ऊन अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे। ऐसे करते हुए हम ये फिर से डिजाइन की फर्स्ट रो जो कि सीधी तरफ से बनाते हुए जाएंगे यहाँ लास्ट तक, लास्ट के दो फंदे रहने तक इसको हम सेम ऐसे ही दो सीधा दो उल्टा करते हुए बना लेंगे, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने ये दो फंदे रहने तक इनको बना ली है। अब देखिए ये इस फंदे में हम फंदा बढ़ाएंगे, तो पहले इसको उल्टा बनाया, इसको गिराएंगे नहीं, बैक साइड से सिलाई डाल के फिर से इसी में से ये सीधा फंदा बना देंगे। देखिए एक में से दो फंदा बन गया। अब फिर से ऊन अपनी तरफ करेंगे, लास्ट का फंदा हम यहाँ पर उल्टा बना देंगे, देखिए ऐसे, ठीक है। तो ये हमने दोनों साइड से ये दो फंदे बढ़ा दिए। अब फिर से सेम वैसे ही करेंगे। देखिए ये डिज़ाइन हम कैसे एडजस्ट करेंगे, ये जो हमने उल्टा फंदा में से ये फंदा बढ़ाया है तो एक फंदा तो हमारे यहाँ पर इंक्रीज हो गए, एक फंदा यहाँ पर। तो स्टार्टिंग में आपको यहाँ पर देखते हैं, ये जो दो फंदे आपने सीधे बनाए इसके पास वाले दो फंदे को आपको उल्टा बनानी है सीधी तरफ से, और इसके ये जो फंदा हमने बढ़ाया और ये एक्सटेस इसको आपको सीधा बना देनी है। बस ऐसे ही आपको डिजाइन एडजस्ट करनी है। उल्टी तरफ से मैं बताऊँ तो देखिए यहाँ पर यहाँ पर आपको दिखेगी फंदा जो है उल्टा सीधा आपको दिखेगी। ये दो फंदे उल्टे हैं, इसके पास वाले ये दो सीधे हैं, तो ये स्टार्टिंग के दो फंदे आप उल्टे बना दीजिए। फिर ऐसे ही आपको डिज़ाइन को एडजस्ट करनी है। पहले ये देखिए यहाँ पर आपको जो फंदा दिखेगा इससे पहले आप देख लीजिए ये उल्टा फिर सीधा, तो ये जो फंदे आपने बढ़ाए इसको आप उल्टा बना दीजिए, ठीक है। तो इस तरीके से आप डिज़ाइन को एडजस्ट कर सकते हैं। तो इस तरीके से करते हुए मैं यहाँ पर फंदे बढ़ा लेती हूँ। मैंने एक बार आपको बना, बनाकर दिखा दी है, बाकी यहाँ पर दिखा देती हूँ ताकि ये आसानी रहे आपको समझने में, ठीक है। यहाँ पर देखिए आप, ये पांच बार हमने ये छः छः सिलाई के बाद एक एक फंदा बढ़ाया है। तो ये डिज़ाइन हमारी यहाँ से देखिए एक दो डिब्बी बन गई है, फिर दो फंदे हमारे यहाँ से इंक्रीज हो गए थे, फिर हमने यहाँ पर ये डिज़ाइन रिपीट की है, ठीक है। तो हम ज़्यादा फंदे की नहीं है, चार फंदे की ये डिज़ाइन है, दो सीधा दो उल्टा ही।
बनानी है। सीधे फंदे में जो हम बनाएंगे ना, उससे दोनों साइड से दो फंदा हम एक्स्ट्रा उठाकर फिर ये डिज़ाइन बनाते हैं। तो अगर आपने डिज़ाइन की वीडियो देखी है तो आपको समझ आ जाएगी, अगर नहीं देखी है तो उसको पहले देख लीजिएगा अगर आप सेम इसी डिज़ाइन के साथ इस कार्डिगन को बनाना चाहते हैं तो ऐसे आप बना सकते हैं, नहीं तो आप कोई भी डिज़ाइन इसमें डाल सकते हैं, वो आपके ऊपर है, आपको जो भी डिज़ाइन पसंद है आप यहाँ पर डाल सकती हैं। तो ऐसे ही मैं बनाकर दिखाती हूँ आपको। देखिए ये करते हुए मैं फंदे को बढ़ाकर डिज़ाइन को एडजस्ट करते हुए इसकी लंबाई कंप्लीट कर लेती हूँ। एक स्लिप मैंने बनाकर रख दी है, दूसरा स्लिप ये है, तो इसको भी मैं सेम ऐसे ही करूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, ये स्लिप की जो लंबाई है वो मैंने कंप्लीट कर दी है। यहाँ पर देखिए डिज़ाइन भी मैंने साइडों से इस तरीके से एडजस्ट करती गई। और यहाँ पर मेरे है एक सौ एक सौ दस से ऊपर फंदे हैं, एक सौ बारह या चौदह फंदे हैं टोटल सिलाई में। तो इतना काफ़ी है क्योंकि ये स्ट्रेचेबल है। जब हम इसकी सिलाई करेंगे इसको थोड़ा सा खींच के फिर इसको पल्ले के साथ जॉइंट कर देंगे, सुई से सिलाई कर देंगे, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर मैंने टोटल इसमें लंबाई कितनी रखी है। अगर मैं आपको डिज़ाइन के हिसाब से बताऊँ तो ये जो डिज़ाइन है ये मैंने बीस डिब्बी बनाई है और इक्कीसवीं डिब्बी की जो ये सेकेंड रो मतलब दूसरी सिलाई हमारी उल्टी तरफ से बन गई है, सीधी सिलाई और उल्टी सिलाई, तो दो सिलाई हमने बना ली है दूसरे डिज़ाइन के डिब्बी के लिए, ठीक है। यहाँ पर बॉर्डर के बाद यहाँ से ऊपर तक बनी है 122 सिलाई टोटल, सिलाई के हिसाब से 122 सिलाई, डिज़ाइन के हिसाब से टोटल डिब्बी बनी है 20 और इक्कीसवीं डिब्बी की हमारी ये दो सिलाई बन गई है, सीधी तरफ से एक सिलाई और उल्टी तरफ से। अगर मैं आपको इंची टेप से नाप के इसकी जो लंबाई है वो दिखाऊँ, ये ऊपर से हमने लिया, इसको इस तरीके से थोड़ा सा खींच देंगे ऐसे करके, ये सत्रह इंच लगभग ये सेवनटीन इंच है। और ये जो लंबाई है वो आप अपने अकॉर्डिंग रख सकती है। अगर आप जिनके लिए बना रही है उनकी हाइट ज़्यादा है तो ऑब्वियसली जो है बाजू की लेंथ भी ज़्यादा होगी, अगर हाइट कम है तो बाजू की लेंथ भी कम होगी। तो ये हाइट के हिसाब से बन रही है। मैं जिनके लिए बना रही हूँ उनकी हाइट कम है तो उस हिसाब से उनकी जो ये बाजू की लेंथ है वो थोड़ा सा कम हो जाएगा, तो इसलिए मैंने इतना इसको रखा है। इंची टेप से मैंने आपको दिखाई है लगभग ये सेवनटीन इंच है और हम कटिंग करेंगे तो लगभग ये और एक इंच के बराबर बन जाएगी, तो टोटल बन जाएगी हमारी एटीन इंच। और अगर हम डिज़ाइन के हिसाब से बताएं तो ये डिज़ाइन के हिसाब से 122 रो रो के हिसाब से बताएं तो 122 रो बन गई है डिज़ाइन हमारी, ये इक्कीसवीं डिज़ाइन की दो सिलाई बन गई है, ठीक है। तो ये बनी है हमारी इस तरीके से। और ये जो कटिंग मैं करूँगी तो इसमें कैसे करेंगे देखिए, जैसे हमने ये आर्म होल में की है, मुद्दे पे हमने पल्ले में जितना की है पाँच तीन दो एक, वैसे ही हम इसमें करेंगे। ये वाली बाजू में भी ऐसे करेंगे।
डिफरेंट तरीके से हम बाजू को कटा सकते हैं। मैं यहाँ पर सिंपल तरीका बता रही हूँ क्योंकि ये बिल्कुल मैं डिटेल्स में बिगिनर्स के लिए बता रही हूँ। आपको मतलब बाजू जैसे भी घटाना आती है, जैसे भी आपको ये घटाने में इजी लगता है वैसे आप घटा सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। बाजू बहुत तरीके से हम घटा सकते हैं। तो मैं सिंपल जो आसान सबसे बेसिक तरीका है वो मैं आपको बता रही हूँ। जैसे हमने मुद्दे पे कटिंग की है वैसे ही हम बाजू की कटिंग करेंगे, जो पल्ले की आर्म होल की, की है वैसे ही। अगर आपने चार तीन दो एक की की है तो आपको पल्ले में भी आ, मतलब बाजू में भी वैसे ही करनी है। और अगर आपने ये पाँच तीन दो एक की की है तो वैसे आप बाजू में भी घटा सकते हैं, ठीक है। और साइड से जैसे मैंने डिज़ाइन एडजस्ट की है दिखाती जाती हूँ ताकि आसानी रहे बनाने में। ये देखिए ऐसे ही जो जो फंदा हमारा सीधा आया है उसी फंदे में हमें ये डिज़ाइन रिपीट करनी है और जो उल्टा फंदा है उसको हम गैपिंग के लिए रख लेंगे। देखिए दो फंदे उल्टे आए, इनको हमने ये उल्टे दो बना दिए गैपिंग के, और ये दो सीधे थे इसमें हमने ये डिज़ाइन को एडजस्ट करती गई ऐसे। ये बिल्कुल ऊपर तक ऐसे आएगी दोनों साइड से। देखिए इस तरफ से भी ऐसे ही आएगी, देखिए। तो अब देखिए कटिंग करेंगे। कटिंग मैंने पहले भी आपको बताई है इसमें जो है पल्ले में, तो आप वो भी पार्ट देख सकते हैं क्योंकि वो बिल्कुल डिटेल्स में है डिज़ाइन के साथ। अब मैं थोड़ा सा आपको दिखाती जाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, कटिंग की फर्स्ट रो जो कि सीधी तरफ से, यहाँ पर हम पहले पांच फंदे घटाएंगे। देखिए कैसे करेंगे। पहला फंदा ऐसे आप चाहे तो उतार सकते हैं, मैं यहाँ पर सीधा बना लेती हूँ। उसके बाद दूसरा फंदा भी सीधा, इसके ऊपर से हम इसको गिरा देंगे एक, इसको बैक साइड से बनाएंगे क्योंकि उल्टा फंदा है। थोड़ा सा ढीला करके उतारेंगे क्योंकि हमें फिर इसको सिलाई भी करनी है पल्ले के साथ। ये दो, इसको बनाया सीधा, हल्का सा ढीला करके इसके ऊपर से गिराया, तीन, इसको बनाया सीधा, इसके ऊपर से इसको ऐसे गिरा दिया, चार, अगले फंदे को सीधा बनाया और इसके ऊपर से इसको गिरा दिया। देखिए हल्का सा ढीला करके निकालेंगे तो इस तरीके से आएगी। तो ये हमने बना दी, घटा दी है पांच फंदे। अब देखिए डिज़ाइन रिपीट करनी है, तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको ध्यान से भी बनानी है क्योंकि हम फिर सीधी तरफ से इसमें कटिंग करेंगे तीन फंदे की। तो ये जो दो फंदे आपको सीधे दिख रहे हैं इस पर आपको डिज़ाइन को रिपीट नहीं करनी है। क्यों नहीं करनी है? क्योंकि हमने ये सीधी तरफ से फिर तीन फंदे कटाने हैं, तो यहाँ पर एक्स्ट्रा फंदा हमें निकालने हैं, जिस वजह से हम इस फंदे यहाँ पर डिज़ाइन को रिपीट नहीं करेंगे। तो ये जो चार फंदे हैं, दो फंदे ये उल्टे, इनको उल्टा बना लेंगे। आप चाहे तो डिज़ाइन रिपीट कर सकती है, लेकिन बिगिनर्स है तो थोड़ा सा दिक्कत आएगी क्योंकि हमें ये एक्स्ट्रा फंदा यहाँ से निकालनी होती है। फिर अगर हम ये निकालेंगे और यहाँ पर घटाएंगे तो ये बराबर हो जाएगी, फंदे घटेंगे नहीं, ठीक है। तो ये दो फंदे आप सीधा बना दीजिए, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, आपकी डिज़ाइन ख़राब नहीं होगी। स्टिचिंग कर देंगे तो ये काफ़ी फिनिशिंग के साथ आएगी।
अब देखिए ऊन अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे बनाएंगे ऐसे, तो इस तरीके से बनाएंगे। फिर सीधी तरफ से जब हम आएंगे यहाँ पर तीन फंदे की कटिंग कर देंगे, फिर हमारी डिज़ाइन यहाँ से स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। अब देखिए ये जो दो फंदे हैं इसके साइड से हम फंदे को ऐसे निकाल लेंगे, देखिए ऐसे। फिर सेंटर में दो फंदे सीधे, फिर अगले यहाँ से एक फंदा निकालेंगे। तो इस तरीके से भी आप डिज़ाइन को एडजस्ट कर सकती है कटिंग के टाइम। तो अब इसी तरीके से हम सीधी सिलाई पूरा लास्ट तक बनाते हुए जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा आपको ध्यान देनी है। देखिए दो चार ये छः, इन छः फंदों को रखकर लास्ट में बाकी फंदों में हम डिज़ाइन को रिपीट करते हुए यहाँ लास्ट तक आ जाएंगे। फिर ये छः फंदे हम जैसे दो सीधा दो उल्टा दो सीधा है वैसे ही बनाएंगे। तो पहले मैं यहाँ से यहाँ तक बना लेती हूँ, फिर आगे का ये छः फंदे मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने सीधी सिलाई लास्ट तक बना ली है और यहाँ पर ये डिज़ाइन डालने के बाद दो फंदे हमने उल्टे बनाए। अब ये वाले दो सीधे फंदे हैं, इनके साइड से हमें फंदे निकालने हैं, लेकिन यहाँ पर हमें फिर उल्टी तरफ से पांच फंदे घटाने हैं। तो ये जो छः फंदे हमने सीधी तरफ से ऐसे रखा है, इनको हम दो सीधा दो उल्टा करते हुए बना लेंगे। इसमें हम डिज़ाइन नहीं डालेंगे क्योंकि हमें फिर कटिंग करनी है रॉन्ग साइड से। ऐसे कर लिया, देखिए लास्ट के दो फंदे सीधे बना देंगे। अब आ जाइए सेकेंड रो जो कि उल्टी तरफ से, यहाँ पर हमें पांच फंदे घटाने हैं। तो देखिए कैसे करेंगे, दो फंदे एक साथ लेकर दो का एक करेंगे, थोड़ा सा ढीला रखेंगे राइट हैंड के जो सिलाई में फंदे हैं इसको। उसके बाद इसमें लेंगे हल्का सा ढीला करते हुए ये दो का एक करेंगे, फिर से इसमें लेंगे दो का एक करेंगे, ये तीन फंदे हमने घटाए, फिर से इसमें लेंगे इसको चार, फिर से लिया और ये पाँच। तो देखिए यहाँ पर भी हमने ये पांच फंदे घटा दिए। अब उन पीछे की तरफ दो फंदे सीधे, जो दो जो फंदा आपका जैसा है उसे वैसे ही बनानी है। जैसे कि मैंने ये दो फंदे सीधे आए तो मैंने सीधा बना दिया। फिर उन अपनी तरफ ये जो एक्स्ट्रा फंदा है जो हमने निकाला है इसको हम बिना बुने उतार लेंगे। जो दो फंदे हमने सीधी तरफ से सीधे बनाए वो उल्टे बनाएंगे। जो एक्स्ट्रा फंदा हमने निकाले इसको हम ऐसे बिना बुने उतार लेंगे। तो ऐसे ही फिर से सेकेंड रो रॉन्ग साइड से बनाते हुए जाएंगे। डिज़ाइन के हिसाब से ये हमारी फोर्थ रो बन रही है। अगर हम डिज़ाइन की रो काउंट करें तो फोर्थ रो चौथी सिलाई जो कि उल्टी तरफ से जैसे है वैसे ही हम बनाते हुए जाएंगे इसको लास्ट तक। तो देखिए फ्रेंड्स, उल्टी सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब आ जाइए सीधी तरफ से, यहाँ पर हमें तीन फंदे घटाने हैं। तो पहले जैसे हमने घटाए वैसे ही घटाएंगे। पहला फंदा सीधा है, फिर दूसरा फंदा भी ये सीधा है, इसके ऊपर से इसको ऐसे उठाकर गिरा देंगे। एक, इसको बनाया, इसको इसके ऊपर से गिरा दिए, दो, इसको बनाया और इसको इसके ऊपर से गिरा दिए तीन। तो ये हमने पाँच तीन की कटिंग कर दी है। अब देखिए डिज़ाइन, दो फंदे ये सॉरी एक फंदा ये सीधा आएगा, फिर ऊन अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, एक दो ऊन पीछे। इन चार फंदों को एक साथ लेंगे, जो एक्स्ट्रा फंदा हमने निकाला है उससे, और ये जो दो फंदे हैं इसको एक साथ लेकर ऐसे बैक साइड से सिलाई डाल के ऐसे बनाएंगे। पहले सीधा, इनको गिराएंगे नहीं, थोड़ा सा ध्यान से। उसके बाद ये जो चार फंदे हैं इनको ऐसे हल्का सा ढीला करेंगे, आगे की तरफ से ऐसे सिलाई डाल के फिर से इन चार फंदों को ऐसे सीधा बनाते हुए इसको निकाल देंगे। तो जैसे हमारे डिज़ाइन की फिफ्थ रो बनती है वैसे ही हम इसको बनाते हुए लास्ट तक जाएंगे और उसके बाद उल्टी तरफ से हम कटिंग करेंगे तीन फंदे की, ठीक है। तो ये सिलाई मैं ऐसे ही बना लेती हूँ। हमारी डिज़ाइन की ये फिफ्थ रो जा रही है और कटिंग की तीसरी सिलाई थर्ड रो, ठीक है। तो इस तरीके से करते हुए मैं इसको कंप्लीट कर लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, सीधी सिलाई बन गई है। अब उल्टी तरफ से यहाँ पर भी हम तीन फंदा घटाएंगे। तो मैंने दो बार आपको ये रिपीट करके दिखा दी है, पाँच तीन दोनों तरफ से। अब ऐसे ही आपको रिपीट करते हुए जो है कटिंग कंप्लीट करनी है। जैसे हमने ये देखिए इसको कर लेती हूँ पहले, देखिए ये दो का एक कर देंगे और ये तीन बार हो गई, ये तीन फंदे हमने यहाँ पर घटा दिए हैं। तो ऐसे ही हम रिपीट करते हुए जाएंगे जब तक कि हमारी ये कटिंग कंप्लीट ना हो जाए। पाँच तीन तो हमने कर दिए, फिर दो, फिर एक। तो इस तरीके से मैं कर लेती हूँ। और यहाँ पर हम डिज़ाइन को अब रिपीट नहीं करेंगे। अगर डिज़ाइन रिपीट करेंगे फिर जब हम फंदे को कटाएंगे तो वो जो है किनारी में आ जाएगी ये वाली ये पट्टी। तो इसलिए मैंने इस तरीके से रखा है। ये देखिए यहाँ पर भी मैंने ये आ, की है। अब ये देखिए पाँच तीन, फिर जब हम दो फंदे घटाएंगे तब हमारी ये दो सीधा दो उल्टा बनेगी, सीधी तरफ से भी और उल्टी तरफ से भी। जब हम दो फंदे घटाएंगे तब भी ये दो सीधा दो उल्टा बनेगी। फिर एक फंदे में अगर हम घटाएंगे और डिज़ाइन डालेंगे फिर डिज़ाइन रिपीट करने में हमें फिर दिक्कत आएगी, क्योंकि हमें दो एक कटिंग के बाद सारे फंदों को निकाल देनी है। जब हम ये अगर एक्स्ट्रा फंदा निकालेंगे तो उसको एडजस्ट करने में फिर दिक्कत आएगी। तो इसलिए मैंने क्या किया, ये जो चार सिलाई बनी है, दो फंदे जब हम इस तरफ से कटाएंगे और उल्टी तरफ से दो फंदे, फिर सीधी तरफ से एक, उल्टी तरफ से एक, तो जब हमारे ये चार सिलाई बनाएंगे वो हम इस तरीके से दो सीधा दो उल्टा बना देंगे और ये हमारी स्टिचिंग में आ जाएगी। तो इतना ज़्यादा ये डिज़ाइन की गैपिंग नहीं आएगी, क्योंकि हम सिलाई कर देंगे ऊपर तो ये आराम से बन जाएगी। तो इस तरीके से मैं यहाँ पर भी कर लेती हूँ। ये देखिए हमने ये तीन फंदे उल्टी तरफ से घटा दिए। पूरी सिलाई डिज़ाइन के हिसाब से दो सीधा दो उल्टा बनेगी। फिर सीधी तरफ से भी दो फंदे घटाएंगे तब भी हमारी ये डिज़ाइन दो सीधा दो उल्टा बनेगी। फिर उल्टी तरफ से दो फंदे घटाएंगे तब तब भी हमारी ये डिज़ाइन दो सीधा दो उल्टा ही बनेगी। फिर सीधी तरफ से जब हम एक फंदा घटाएंगे तो ये डिज़ाइन रिपीट करना था, लेकिन हम रिपीट नहीं करेंगे, तब भी हम ये डिज़ाइन को जो है दो सीधा दो उल्टा बनाएंगे। फिर उल्टी तरफ से एक फंदा घटाएंगे और ये उल्टी सिलाई भी दो सीधा दो उल्टा ही बनाते हुए जाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से मैं अब कर लेती हूँ दो एक की कटिंग, तीन हमने सॉरी पाँच तीन तो हमने कर दी है, अब दो फिर एक इस तरफ से और दो एक इस तरफ से, ठीक है। तो इस तरीके से मैं ये कटिंग कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर आगे दिखाती हूँ इसके फंदे हमें कैसे उतारनी है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने यहाँ पर कटिंग कंप्लीट कर दी है। यहाँ पर यहाँ पर टोटल हमारे फंदे कटे हैं पाँच तीन दो एक इस तरफ से, पाँच तीन दो एक इस तरफ से। तो ये फंदे घटाने के बाद जो बाकी फंदे हैं उनको हम एक एक करके सारे फंदों को एक साथ बंद कर देंगे। तो वो कैसे करेंगे, तो अगर अपने मुद्दे में मतलब आर्म होल में आप अगर आपने ये, ये वाली कटिंग की है पाँच तीन दो एक की, तो ऐसे आप बाजू में भी कर लीजिए। और अगर आपने कोई अलग तरीके से मतलब फंदे घटाए हैं, नंबर जो है वो अगर आपने अलग रखे हैं चार तीन दो, तो उस तरीके से आप यहाँ पर घटा लीजिए, ठीक है। और बाकी फंदों का जो है मेथड सेम रहेंगे। तो यहाँ पर देखिए ये पहला फंदा, इसको हम ऐसे सीधा बनाएंगे, फिर दूसरा फंदा भी सीधा, इसके ऊपर से इसको गिरा दिया। कटिंग का तरीका सेम रहेगा, बस थोड़ा सा ध्यान से इसको हल्का ढीला करके उतारनी है, क्योंकि फिर हमें ये बाजू को पल्ली के साथ जो है जॉइंट करनी है, इसलिए हल्का सा ढीला रखेंगे और ऐसे बंद करते हुए जाएंगे। जो उल्टा फंदा है उसे हम बैक साइड की तरफ से सीधा बनाकर फिर इसको इसके ऊपर से ऐसे गिराएंगे, और जो सीधा फंदा है उसको हम फ्रंट से ऐसे सिलाई डाल के सीधा बनाएंगे। ऐसे डाला, इसको बनाया और इसको इसके ऊपर से ऐसे गिरा दिया, देखिए ऐसे। तो इस तरीके से करते हुए हम ये फंदे को निकालते हुए जाएंगे, पूरा बंद करेंगे ऐसे ही। तो इसको मैं कर लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने लास्ट तक इसको ऐसे ही उतार ली है। अब ये जो धागा है इसमें लगा हुआ, इसको हम थोड़ा सा लंबा करके कट करेंगे ताकि हम फिर इसकी सिलाई कर सकें। तो ये देखिए इतना लंबा मैंने इसको कर ली है। अब यहाँ पर इसको कट कर देती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये कट कर दी है और ये जो आ, आपको ये लूप दिख रही है ना, इसके अंदर से इस धागे को ऐसे खींच कर टाइट कर देनी है, देखिए ऐसे करके। तो ये हमारी इस तरीके से बंद हो जाएगी। अब इसका मैं फाइनल लुक आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से बाजू बनकर कंप्लीट हो गई है। दोनों बाजू मैंने तैयार कर ली है। अब हम इसको सिलाई करेंगे।
सिलाई मैंने बहुत सारे स्वेटर में आपको बताई है, जो छोटे बच्चे के लिए मैंने बनाई है वो भी आपको दिखाई है, जो बड़े साइज़ का स्वेटर बनाई है उस पर भी मैंने बिल्कुल डिटेल्स में सिलाई बताई है। तो उसी में से किसी वीडियो का मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, सिलाई करने का जो तरीका है वो, तब वहाँ से इसकी सिलाई कर सकती है। और देखिए इस तरीके से ही हमारी ये स्लीव की, तो इससे मैं स्लीव को जो है पल्ले के साथ अटैच करके इसकी सिलाई कर लेती हूँ। उसके बाद मैं अगले वीडियो में शॉर्ट वीडियो बनाकर इसकी डालूँगी, इसकी फाइनल लुक मैं आपको जो है शॉर्ट वीडियो में दिखा दूँगी कि सिलाई करने के बाद कैसा आया है। तो इसकी जो मेज़रमेंट है कि सिलाई करने के बाद किन कितना इंच इसकी लंबाई बनी है वो मैं आगे आपको अगले वीडियो में बता दूँगी। तो ये हमारी दोनों स्लीव बनकर तैयार हो गई है, देखिए। और अब मैं आपको इसका जो फाइनल इसका लंबाई है, मतलब तो बनाने के बाद और इसकी जो कटिंग है वो करने के बाद इसकी जो टोटल लंबाई है वो कितनी आई है थोड़ा सा दिखाती हूँ इंची टिप्स। देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल ऊपर से लेकर ये यहाँ से देखिए, यहाँ से लेंगे इसको और थोड़ा सा इसको ऐसे करेंगे 19 इंच। तो देखिए टोटल लंबाई इसकी 19 इंच, 19 इंच आई है। तो फ्रेंड्स कैसा लगा आपको ये बाजू बनाने का तरीका कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा। उम्मीद करती हूँ आपको ये वाली जो कार्डिगन का बाजू है वो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा अपने फ्रेंड्स ग्रुप में। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियोस की जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले आप तक पहुंच जाए और आप उस वीडियो को सबसे पहले देख सके। और इसकी जो लंबाई मैंने आपको बताई है ना वो आप अपने हिसाब से भी रख सकते हैं। मैंने जितना रखा है वो अपने अकॉर्डिंग रखी है और आपकी जो बाजू वो अगर लंबा है तो आप अपने हिसाब से इसकी लंबाई कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में किसी एक नए डिज़ाइन, किसी एक नए प्रोजेक्ट के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, दुआओं में याद रखिएगा। Thank you.